ये पांच Bank Stocks पकड़ने वाले हैं रफ्तार, PSU शेयर के नाम भी है शामिल। बृहस्पतिवार के कारोबार में बैंकिंग सेक्टर के शेयर में अच्छी तेजी देखने को मिली, जबकि दिन के आखिरी कारोबार में निफ्टी एक प्रतिशत से अधिक की बढ़त के साथ बावन हजार सात सौ के ऊपर व्यापार कर रहा था। निफ्टी के बैंक के 12 स्टॉक में से 11 में उछाल आया है। इससे पहले भी कई ऐसे सत्र रहे हैं जिनमें बैंकिंग शेयरों के सुधार देखने को मिला है। जानकारों को कहना है कि लॉन्ग टर्म में बैंकिंग शेयर अच्छा प्रदर्शन करने के लिए तैयार है, क्योंकि देश का आर्थिक विकास तेजी से बढ़ने का संभावना है। ऐसे में पांच ऐसे बैंकिंग सेक्टर है जो अपने निवेशकों को अच्छा रिटर्न देने का पूरा क्षमता रखता है। पहला है Bank of India. Public sector bank Bank of India का करंट एवरेज स्कोर सात है, जबकि इस पर चार एनालिस्ट ने होल्ड करने की सलाह दी है। जानकारों का कहना है कि यह स्टॉक अगले एक साल के दौरान बावन प्रतिशत तक का रिटर्न दे सकता है। यह एक लार्ज कैप स्टॉक है जिसका मार्केट कैपिटल इक्यावन हजार एक सौ सत्रह करोड़ रुपया का है। दूसरा है DCB bank. Private sector bank DCB bank का लेटेस्ट एवरेज स्कोर दस का है, जिस पर 19 एक्सपर्ट्स ने खरीद रेटिंग दी है। यह स्टॉक आगामी भविष्य में सैंतालीस प्रतिशत का रिटर्न दे सकता है। यह एक स्मॉल कैप स्टॉक है जिसका मौजूदा बाजार पूंजीकरण तीन हजार आठ सौ अड़तीस करोड़ रुपए का है। तीसरा है CSB bank. Private sector CSB bank का लेटेस्ट एवरेज स्कोर आठ है। यह स्टॉक इस स्टॉक पर तीन मार्केट एनालिस्ट ने बताया इस स्टॉक पर तीन मार्केट एनालिस्ट ने बाय रेटिंग दी है। इस बैंक के शेयर अपने निवेशकों को 45 प्रतिशत से अधिक का रिटर्न देने का क्षमता रखता है। यह एक मिड कैप स्टॉक है जिसका मार्केट कैपिटलाइज 5607 करोड़ रुपए का है। चौथा है Union Bank of India. PSU bank Union Bank of India का लेटेस्ट एवरेज स्कोर सात है, जिस पर 11 एनालिस्ट ने बाय रेटिंग दी है। यह स्टॉक 45 प्रतिशत बढ़त की क्षमता रखता है। यह एक लार्ज कैप कैटेगरी का स्टॉक है जिसका बाजार मूल्यांकन चौरानवे हजार सात सौ छप्पन करोड़ रुपए का है। पांचवा स्टॉक पंजाब नेशनल बैंक का है। सरकार के स्वामित्व वाले पंजाब नेशनल बैंक का लेटेस्ट एवरेज स्कोर दस है। पीएनबी पर पंद्रह एनालिस्ट ने खरीद रेटिंग दी है। जानकार का अनुमान है कि यह स्टॉक 40 प्रतिशत तक का मुनाफा दे सकता है। यह एक लार्ज कैप कैटेगरी का कंपनी है जिसका मार्केट कैपिटल एक लाख अठारह हजार नौ सौ बावन करोड़ रुपए का है।